नमस्कार इस चैनल पर आपका स्वागत है आज के कविता का शिर्षक है मिट्टी बचाओ तो चलो शुरू करते हैं मिट्टी पर मैं क्या लिखू मिट्टी पर मैं क्या लिखू मिट्टी पर इतिहास लिखे है जय जवान जय किसान के जय विज्ञान के गीत लिखे है मिट्टी पर मैं क्या लिखू मिट्टी का स्मरण रखे हम मिट्टी को नमन करे हम मिट्टी है अनमोल बहुत मिट्टी को वंदन करे हम मिट्टी खोदी तब पानी पाया अनाज कितना मिट्टी से उपजाया कितनी मिट्टी लहुलुहान हो गई कितनी मिट्टी नदियों में बह गई फिर भी खुश्नुमा रहती मिट्टी हरियाली फूल खिलाती मिट्टी ऐसी मिट्टी सुगंद बिखेरती बारिश की बवचारों में जुलती आनन्द मन का द्भिगुणित करती यादों को तरो ताजा करती ऐसी प्यारे मिट्टी को अब हमें संभालना होगा मानों के अगली पिडियों का भविश्य जतन करना होगा सव साल में बनता है मिट्टी का एक कण हम भी तो दुनिया में मानों है एक कण मिट्टी से आना है, मिट्टी में ही जाना है पंच महा भूत के अउशों में असिमित जीवन चलना है मिट्टी तन की शक्ती है मिट्टी मन की भक्ती है मिट्टी प्रभु का वर्दान है युग युग का अन भंडार है उरुक्षों का आधार है मिट्टी जीवों का सहारा है मिट्टी सौंस्कूरूती की धरा है मिट्टी, आनबान शान है मिट्टी, मिट्टी का तिलक करके ही वीर आगे बढ़ते है, स्वतंत्रता और स्वाभिमान का जंडा उचा फहराते है शूर विरों की इस भूमी पर अहिंसा का अलख जगा है, बंदुभाव और शान्ती का हर किसी ने पाठ पढ़ा है हम में से कितनों ने बचपन में मिट्टी खाई है, ठोकर लगकर गिर पड़े तो मरहम मिट्टी लगाई है कृतद नत्या से उस मिट्टी को अब हमें बचाना होगा, सतत विकास के लिए जरूरी मिट्टी को सम्रुद्ध रखना होगा मिट्टी से ब्रम्हांड है, मिट्टी ने प्रलय को थामा है जुमती है मिट्टी तो बादल भी जुमते है तड़कती है मिट्टी तो ज्वाला मुखी फुटते है कुम्भार का चक्र मिट्टी को सुन्दर आकार दिलाता समय का चक्र मनुष्य का व्यक्तित्व है बनाता मिट्टी से जुड़े लोग ही आकाश को थामे रखते है मिट्टी बह जाती पानी में, मिट्टी उड़ जाती हवाओं में तप्ती है मिट्टी धूप में, ठिठूरती सर्द रातों में सहती रहती थामे रहती, जीवन डोर पकड़े रहती मिट्टी साथ निभाते रहती, मिट्टी आस दिलाते रहती इसके आगे की ये कविता विद्यार्थियों के लिए ही है फिर भी आप सुनते है तो ये तो और भी अच्छा है मिट्टी को मुरुदा भी कहते है मिट्टी के अभ्यास को मुरुदा विज्ञान कहते है कार्बनिक तथा अकार्बनिक कणों का मिश्रन है मृधा, जमीन की उपरी सतह पर विवीद प्रकार की दिख्ती मृधा मिट्टी की उत्पत्ती चट्टानों से होती है, जीवजन्तु और पवधों से अकार्बनिक सम्मिश्रन बनते है मृदा याने मिट्टी में होते हैं तीन स्तर उपर अ नीचे ब सबसे नीचे पैतरूक सस्तर सभी स्तरों के रासाइनिक और भवतिक गुणों को जानोगे फिर फसल का चुनाव करोगे तभी कुरुशी में लाभानवित होगे जल वायू उश्मा खनिजों पर मिट्टी के भवतिक गुण निर्भर है नाइट्रोजन पोटाश फस्पेट जल पर मिट्टी के रासाइनिक गुण निर्भर है कणों के आकार पर भी भवतिक गुण निर्भर है बड़े कण की मिट्टी में जल ठहरता नहीं कभी छोटे कंड की मिट्टी से चिकनाई जाती नहीं कभी कारबनिक पदार्थ जादा होगे तो हलकाई सुघड ट्यता बढ़ेगी खनिच पदार्थ जादा होगे तो भार बढ़ा लेगी मिट्टी के कंड समुह बनाते समुह बारह प्रकार के रहते मिट्टी का गुरुत्व दो दशमलव पाच इतना आज रखना याद मिट्टी के कणों के बीच जो खाली जगह रहती है कणांतरित चिद्र ऐसा उसे कहते है इन चिद्रों के कारण ही मिट्टी जल शोशन करती है पहला जल आर्द्रता से दुसरा अउशोशित होकर आता तिसरा जल केशी का प्रभाव से चौथा गुरुत्विय भार से आता जिन चिद्रों में जल नहीं वहा वायू प्रवेश कर जाती रुक्षों की रुद्धी है तू वायू की भी जरूरत होती पवधे उगे इसके लिए उचित तापमान जरूरी है मिट्टी अपने तापमान को सदैव नियंत्रित रखती है सुर्य किरण और जलव वाश्प गर्मी लेकर आते है कार्बनिक पदार्थों की सडन पुरुत्वी की आंतरिक उर्जा ये तापमान बढ़ाते है लेकिन तब मिट्टी का पानी भाप बनकर उड़ता है साथ हवा के ठंडे जोकों से तापमान नियंत्रित रहता है मिट्टी में जो नव तत्व अधिक मात्रा में रहते है वो है कुछ इस प्रकार नाइट्रोजन, अक्सिजन, हैड्रोजन, पोटेशियम, सोडियम, कार्बन, फस्परस, केल्शियम, मैगनेशियम अन्य तत्व भी मिट्टी में न्यून मात्रा में होते है जैसे लोह गंधक सिलीका, क्लोरीन मैगनीज जस्ता, निकल कोबल्ट मिलिब्डेनम, बोरन तामर सेलिनियम सुक्ष्म स्वरूप में मिट्टी में वनस्पती जिव जन्तु रहते है जिवानू कीटानू रहते, मिट्टी के ये उर्वर्ता बढ़ाते एक से छे तक पियच हो तब मिट्टी अमलिय है कहलाती साथ से आठ दशमलो पाश तक मिट्टी लवनिय रहती है इसके आगे चवदा पियच तक मिट्टी को खशारिय कहते है काली, भूरी, लाल, सफेद, राखाडी और पिली मिट्टी मिट्टी के ये जाने कितने रंग है जलवायू के प्रभाव से रंग बदलते जाते है जलोड मुरुदा, वन मुरुदा, लेटे राइट, जैविक मुरुदा परवतियक शारिय शुश्क मुरुदा ये भी मुरुदा के प्रकार है किस मिट्टी में कौन सी फसल आओ हम थोड़ा देखे काली मिट्टी में कपा सचावल मसुर चना खेसडी की फसल लाल मिट्टी में जवार बाजरा मुन फली अरहर मक्कई की फसल लेटे राइट मिट्टी में काजू लगेंगे परवतिय मिट्टी में मसाले उगेंगे शुश्क मिट्टी में तिलहन रागी लवनिय मिट्टी में नारियल घास ऐसी मिट्टी के अनुसार फसल का करेंगे प्रसार तो कुरुशी सर्वत्तम होगी अन्यथा भूमी प्रदुशन बढ़ेगा जो मरुस्थल को बढ़ाएगा कारगर उपाय ढूंडने होंगे अध्यान अनुसंधान करने होंगे ओशक तक्व बढ़ाने होंगे मिट्टी को संजोय रखने रुक्षा रूपन करने होंगे धन्यवाद अन्यवाद